के वहां वेन पुत्र का जन्म हुआ। वेन जो था वो नास्तिक था, भगवान में नहीं मानते थे, यज्ञ यागादि उसने बंद करवा दिया और उनके राज में एक ही दंड था, कुछ भी कोई करे मृत्यु दंड। तो ये डर के मारे कोई उपद्रव तो नहीं करता था, खून खराबी नहीं होती थी, बाकी ये नास्तिक था, उसने सारा सब बंद करवा दिया। सवाल एक होता है कि भक्त के वंश में नास्तिक जैसा पुत्र का जन्म क्यों हुआ? पिता का नाम है <coughs> अंग। तो अंग ने सुंदर अर्थ किया कि यदि ये पुत्र लायक होता, अच्छा होता, प्रभु का भक्त होता, तो मेरी आसक्ति उसमें होती। अच्छा हुआ कि ये दुष्ट पुत्र हुआ, अब मेरी आसक्ति पुत्र में नहीं। देखो, भक्ति मार्ग में पत्नी और पुत्र दोनों बाधक है, ये दोनों बाधक है। हाँ, ये वो वाला बयान और स्टेटमेंट मेरे सामने मत करना कि सत्य कड़वा लगता है। सत्य कभी कड़वा होता ही नहीं है, तुम्हें कड़वा लगता है। सत्य सत्य होता है भाई, सत्य हमेशा मीठा ही है। और सत्य यह है कि इस मार्ग में पुत्र और पत्नी दोनों बाधक है। एक समय ऐसा आता है कि यदि महात्मा कोई गृहस्थी हो तो एक समय आएगा वो सब छोड़कर चले जाएगा, उसको जाना ही पड़ता है भाई। हाँ। कब तक पकड़कर बैठे रहोगे, कब तक? तदपि न मुच्यति आशा पाशो सुतम कस्य धनम कस्य, किसका बेटा, किसका धन, किसकी पत्नी। तू अकेला था, तू अकेला है और तू अकेला ही रहेगा। जिस दिन आपको यह भी समझ में आ जाए ना, तो ये ये दिन में पचास बार आप सुखी हो जाते हो और पचास बार दुखी हो जाते हो ना, वो नहीं होगा। ये तुम्हारा सुख दुख का कारण ही यही है, तुम मान बैठे हो। मान बैठे को महाप्रभु वल्लभाचार्य महाराज ने संसार कहा है, जगत नहीं। जगत और संसार में फर्क है। जगत जगदीश ने बनाया, संसार हमने बनाया है। जगत हमें कोई तकलीफ नहीं, कोई विक्षेप नहीं करता। ये संसार जो है ना, वही दुख देता है। मेरी पत्नी, मेरा पुत्र, मेरा पति, मेरी बेटी, मेरा पैसा, मेरा मकान, मेरी दुकान, मेरी गाड़ी, ये मेरा, इसको संसार कहते हैं। कब तक पकड़ कर बैठोगे भला?